नमस्कार दोस्तों मैं बुपिंद्र खन्ना आप सभी का अपोगे एड्यूटिनर की इस ओनलाइन क्लासेज में सब्सक्राइब करता हूँ कैसे आप सभी आई होग की बहतरीन होंगे बढ़िया होंगे और अपनी कारेक को सिचारूट से कर रहे होंगे चलिए शुरू करते है है आज की शुरूबात कल का वीडियो आज अप्लोड हुआ क्योंकि कुछ एरर आ गया थे नेट कनेक्शन नहीं था जो ही है हम बात करेंगे चार जनुरी 2020 के करेंट अफेस की ठीक है और यह चार जनुरी 2020 का जो करेंट अफेस बहुत महत्पूर्ण है क्योंकि जैसे कि आर एस एस बी पटवारी चाह मैं बात करूँ रास्थान पुलिस चाह मैं बात करूँ बैंक क्योंकि एज बै की काफी विकिंसी लगवट आठ हजार विकिंसी एज बै की इसका मैं पूरे डिटेल दूँगा वहाँ आर बी आई असिस्टेंट इन सब में ये कोशन आपकी पूछी जाएंगे जो रीसेंट एक्जाम आपको दिख रहे हैं आने वाले हैं वहाँ पे ठीक हैं तो मैं बतातूँ ये डिली गवर्ण फेस आपके एससी की सबसे इंपॉर्टन है और रीड की सबसे इंपॉर्टन ह इस करण फ इसकी प्रिफ को आप डिस्क्रिप्जिन मॉर्टमें हम एक टेली गराम लिंक दिया है वहां से डाउन जाता है और जब डाउन जाता है तो आप समस्था किती समस्य आ जाती है शुरू करें लेट्स बिगेन वेथ आज का पहला कोशन है यह किस राज्य ने रिपीट किस राज्य ने नागरिक शेंशोशन अधीनियम को वापिस लेने के लिए प्रस्ताव पारित किया है वैसल मैं कि कल के कोशन में भी था कुछ बहुत इंबॉर्डन अभी हाली में जो चर्चा मिराज्य है तो इसकी ओप्शन है ए केरला बी पंजाब सी ओडिसा और डी पस्रिमेंगेन तो करे ने अभी हाली में सी ए की विद्ध विवादासपत जो बना जा रहा है किल राज्य प्रस्तावित पारित के नरभाद के पहला राज्य बन गया है जो कि ववादासपत नाकरिक शेंशोदन अधीनियम को वापिस लेने की मांग करता है हाला कि मुझे विश्चा में लिया रह के करिल विद्वार्णसापाag ने ग्रतीस दिसमब 2019 को सी ए की खिलाफ प्रस्तावित चाहित जैसा की बात कि जाए कि किरल की राजध्धानी है त्री उनन्दपुरम और इसके जो इसे वरत्मान मुक्य मंत्री हैं वो पी विजियन है तो हमें नहीं वात है कि इसके राज़निया को या रखनी है और मुक्य मंत्री पी विजियन या रखना है और ये पहले राज्य हैं जिन्होंने CAA के विरुद प्रस्ताव पारित किया है तो कोशन नमर एक, कोशन नमर दो भारत ने वायू प्रदूशन को काबू पाने के उद्देश से इस वर्ष किन पठाकों की शुरुआत की बारत ने वायू प्रदूशन को काबू पाने के उद्देश से इस वर्ष किन पठाकों की शुरुआत की options are red पठाके, black पठाके, harit पठाके और श्वेद पठाके तो correct answer is what c harit पठाकों की शुरुआत की गई है नकली पठाका निर्माताओं को पता लगाने के लिए हरित लोगों और क्यों आर्ट नालिक की शुरुवात की गई हैं वेज्ञानिक और अध्यकिक अनुसंदान प्रदिशित की प्योग सालों में पर्यावन अनुकूल पठाकों विक्षित करने का कारे किया जा रहा है भारत में वायूप प्योगों को रोकने की उद्दिश से काबू करने उद्दिश से इस वर्ष हरित पठाकों की शुरुवात की गई थी तो क्यान से कहो है दोससे में चर्चा की गई थी और वहां पर जो हम बात की थीrí वोस मरें च्रच्चा की गई थीू क्यार हिए नमत 3 कहां से भारती रेलवे ने नई पैसेंजर सुचण प्रनाली की शुरुवात कियह कि ऊपषिंजर 10 गोरकपूर रही स्टेशिंज करना ना अनकापली देक कान्य इंद्वहर गोहाटी रही स्टेशन नहीं पैसेंजर 2 придो धेरे अब ये क्या है मैं बदाएता हूं भारती देल्वेन में दक्षिन मद्दे रेल्वे के विजयवारा डिवीजिन के अनकाप पर ली रेल्वे स्टेशन पर नई पैसेंजर सूचना प्राली की शुरुवात की है इसमें एक डिस्प्ले बोर्ड लगा जाना है जो की तेनों के स समय और इस्तेती की जयन करी देगा साथ ही कोच गाइधनस डिप्ले डिप्ले बोर्ड जो कि टे की कोच उंका करम और सिंकी इस्तेती की जAyन करी देगा तो यह जो नहीं पर नाधर ली है पेसेंजर स्वा प्रणाले की शुरुवात हो चुकी है वो कहा चुकी है अनकापली रेलवे स्टीशन्स दर्षिन भारती मद्दी रेलवे की विजयवाड़ा डिवीजिंस हैं ख्यार नेक्स टाइम खेलों इंडिया में लॉन बाउल्स और कौन से खेल को साम्मिल किया गया है तेको खेलों इंडिया एक बड़ी महत्वा कांची श्की भारत में का जो खेलों का प्रदिनेद्द्व है वो बड़े और बढ़ने के साथ हमारा कॉंपेडिशन ऑलम्पिक औ और कॉमन वेल्थ में और इंप्रूव हो उसी के लिहाज से खेलों इंडिया की शुरात की गई थी अब देखिए इसमें बात की जाए तो आप्शन से हैं सैक्लिंग किर्केट होकी बास्केट बॉल्ल कौन से लॉन बाल्स के लावा कौन सा खेल तो जादो लॉन बाल्स और इसके अलावा जो वर्तमान में शामिल किया गया है वो है आपका सैक्लिंग है नियो आप्शन नमबर ए तो मतारत तो उसके दबन तो था पहली बार इसका आयोजन लॉन बाल्स और सैक्लिंग को शामिल किया जा रहा है खेलों इंडिया का जो यह तीसा संस्क्रण है वर्तम असम की राज़दा नहीं वो है गुवार्टी यह आपको याद रखना है खेल दो जनवरी दोजार बीस से मेट्रो टेनो में मुफ्त वाइफाई सुधा की दी जाएगी दो जनवरी दोजार किस शहर की मेट्रों मुफ्त वाइफाई सुधा प्रदान की जाएगी या यह दिल्ली मेट्रो में आपको वाइफाई की सुझधा मिलेगी दिल्ली मेट्रो ने डिसिजन लिया है कि फ्री वाइफाई की सुझधा जी जाए खेर इसके बार बता रहते हैं दिल्ली मेट्रो डेलवे कॉमेशन डी एमर्सी ने दो जनवी दोजार बीस को एरपोर्ट एक्सप्रिस लाइन पर मुफ्त वाइफाई सुझधा की शुरू की है पहली बार दिल्ली मेट्रो चलती टेन में वाई-फाई सिवा बदान कर रही है चलती मेट्रो में वाई-फाई की सुईदा बट यह सिर्फ एक लाइन पर है वो है एक्सपोर्ट एक्सप्रिस लाइन के उपर ऐसा होगा क्या नेक्स्ट एकोशन मच्छे ओके तीन जनुवरी दोहजार बीस को भारतिय विज्यान कॉंग्रेस के 107 संस्क्राइब किस शहर में किया गया ऑप्शन्स आ दिल्ली नई दिल्ली मुंबाई जैपोर बैंगलोरू तो तीन जनुवरी जो भारतिय नैशनल कॉंग्रेस भारत हमने पहले भी आपसे इस बारे में डिस्कुशन किया था किया इसके वांव डीप डिस्किन करते हैं इसका उद्गाटन प्धान मंत्री नरेंद्र मुदी दोरह किया गया है बैंगलूरू इस्तित इंसिट्यूट ऑफ एग्रिकलिजन साइंस में इसका आयोजन किया जा रह थीम इस ये इन इंडियन साइंस कॉंगरेश इस साइंस टेकनोजी रूल इन डेवलेप्मेंट चलिये नेक्स्ट बहुत इंपॉर्टन कोशन ये एक्जाम के सबसे मोस्ति इंपॉर्टन जो मैं आपसे बताने करो भारती रिल्वी ने कौन सा एकिकरत हेल प्लाइन नमबर जारी किया है रिपीट जैसे आपको पतागा सौ जो एकिकरत नमबर है जो सभी सुईधाओं के लिए पहले पुलिस के लिए था है ना तो ऐसे एक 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 नमबर भी अभी रिसेटली जारी किया भारती दिल्वीम ने वह कौन सा है ऑप्शन से 149 144 142 और 245 ऑप्शन ने ब इस नमबर से 149 की साहता से यात्रियों कि शिकायतों का निर्वारण तथा उनकी साहता की जा सकेगी किसी प्रकार के रेलवे संब्दी जानकरी को इस हेल्पनीन नमबर से प्राप्ट कर सकते हैं और यह जो हेल्पनीन नमबर है भारत में 12 भाशाओं में उपलब्द रहेग कितनी भाशों रहेगा दोस्तों बारा भाशों में समयने बाती है कि एक तो यह नंबर आप कुछा रखना है 149 इंटीग्रेटेट हेल्पनाइन नंबर है इंटीग्रेट हेल्पनाइन नंबर है जो कि यातियों की शिकायत और उनके निवारण और उनकी सहिता के लिए बनाए पहला देश क्वाशा बन गया है सांटेट लिए बन गना ऐसा बोन्नाइब दोस्त क्क पर प्रटीबंद लगाना होना पहला देश कोन्सा बन गया है Hang ऑस्ट्रेलिया अमेरिका मालदिव और पिलाव जली बताके ही सांस्क्रीन लोशन होता है जो की वर्टमान में प्रतिब प्रतिबन लगाया और एक टॉक्सिक है कि अब देता हूं देखो ये बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत इंबॉडर्ण है जो मैं आपसे चाज़ा गयने वारा हूं प्रशांत महासगरी देश पर लाओ संस्क्रीन इस्तमाल पर प्रतिबन लवाना प्यादेश बन गया है जो कुरल दीब और समुद्री जीवों के लिए जहर के समान है क्यों है क्योंकि जब आप संस्क्रीन लगाते हो इसके बाद आप डाइविंग में जाते हो या फिर गोता-कुरी करते हो या फिर स्रुमिंग करते हो तो वो जो टॉक्सिक है जो संस्क्रीन है वो समुद्री जीवों और कोरल दीप के लिए नुक्सान दैक था पलाओ के रॉक आइसलेंड पर का लैगून यूनिस को विश्विजा इस्तल में शामिल है पलाओ समुद्री जीवन के लिए प्रसिद है इसे दुनिया के सर्षिस्ट गोताखरी स्तल की रूप में भी जाना जाता है तो सर्षिस्ट गोताखरी के लिए पलाओ जो है वो बहुत बेस्ट माना जाता है यह चीजा अब ध्यान रखें तो कोशन नंबर नेक्स्ट दो जनुरी दोजार बीस को प्रधानमंत्री नरेंजर मोदी ने किस राज्जी को राज्जों के किरशी कर्मन पुरसकार दिया ओप्शन सार उतरकंट बी पंजाब आप्शन सी हरियाना ऑप्शन डी रहस्थान तो दो जनुरी दोजार बीस को जो अवोर्ड मिला है वो मिला है उत्रकंड को अब क्यों मिला है उसके पुर्युजलगत शेता कर लेते हैं प् उत्राकन के क्रिशी कर्ण पुसकार मुक्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंग रावत और क्रिशी मंत्री है सुबोत उन्याल को स्वापा उत्राकन को वर्ष 2017-18 के लिए खाद्यान उत्पादन शिनी 2 के लिए उक्त पुरसकार दिया गया उत्राकन की जो राज़दानी है वो है धेरादून और इसके जो मुक्यमंत्री है वो है त्रिवेंद्र सिंग रावत तो यह चीज़ धान रखने की है राज़दानी आपको ध्यान रखने है और मुक्यमंत्री आपको ध्यान रखने है तो ये नरींदर मुदी जी ने इन दों को आवाड दिया उत्राकन के मुख्य मंत्री और कृष्टी मंत्री को किस राज ने AFSPA Arm Force Special Power Act को continue किया है किस राज ने AFSPA 6 मेंने के लिए बढ़ा दिया है अप्शन से असम नागलेन मनिपूर मेगाले तो मैं बता हूँ दोस्तों इसका आंसर है B नागलेन में इसको शुरू किया गया है सश्चस्त बल विश्चारगन कानून AFSPA को ततकाल प्रफासे 6 मेंने के लिए बढ़ा दिया है तीजून दौाय के अवदी तक ये आशांच शेतरी इसको गुशित कर दिया गया है और शेस्त बलविशा कानून के तहत सुराक्षा बल कहीं भी कारवाई बिना किसी पूर्ट नोटिस के किसी को दिर्व किधा कर सकते हैं और नागलन की जो राजदानी है वो है कोहिमा और इसके मुक्हि मंतरी है नेफियू रियो कि यह सभी जो करनेट अफियू की बात कर रहा हूं यह बहुत महत्त पूर्ण है सभी बड़े एक्जैम्स के इसाफ से आप लगातार बने रहें अपोगे अडूटेनर के उपर जहां पे आपको इसकी पीडिएफ पीडिएफ कहां भी लेबल होगी हम एक तो हमारी वेबसेट पी www.apogi.edu.in के उपर तथा यहां पे आप हमारा टेलिग्राम को भी सर्च कर सकते हैं मैंसे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलिग्राम लिंक दे दूँगा वहां से जाके आपको फ्री डाउनलोड भी कर सकते हैं कोई इसकी चार्जिज नहीं है आप फ्री डाउनलोड करे और अपने जो सोजहाव हमें जरूर दे क्योंकि जब तक आप सोजहाव नहीं देंगे तो हमें पता नहीं चलेगा एक इंपोर्टन सोजहाव मैं आपसे मांगूंगा थोड़े दिनों में पर आई होप कि आपको जो हम समझाना चाहते हैं जो हमने करेंट आपके लिए बहुत बहुत महत्पून रहेगी और प्लीज इस वीडियो को ज्यादा है लोग दक पहुचा है लाइक करें सब्सक्राइब करें और शेर भी करें ठीक है थैंकियो सो मच लगाताग मने रहे अपोगी एड्वेट पर दन्यवाद